किसान भाइयों, बकरी पालन की आज बेहतरीन जानकारी आपके समक्ष मैं लेकर आया हूं और अभी मैं उत्तर प्रदेश में हूं। प्रयागराज से लगभग 20-25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित एक गांव है। एड्रेस आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। यहाँ पर जो फार्मर है 30 वर्षों से बकरी पालन के व्यवसाय को कर रहे हैं। ग्रामीण परिवेश में सारा पालन पोषण यहाँ पर होता है। तो कौन सी नस्ल की बकरी की फार्मिंग कर रहे हैं, क्या लाभ है, क्या हानि है, कंप्लीट जानकारी दोस्त आज की वीडियो में मिलने वाली है, तो बने रहिएगा हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। अ, सबसे पहले सर आप अपना नाम और यहाँ का कंप्लीट एड्रेस हमारे भाइयों को बताइए।
जी हमारा नाम तो शंकर लाल पटेल जी है और हमारे गांव का नाम है बाबा का पूरा दुखियापुर बोला जाता है। ए, अटरामपुर लगता है तो जो ज़िला प्रयागराज लगता है।
क्या रास्ता क्या है?
रास्ता तो जो है प्रयागराज से आने का जो है प्रयागराज से रोड लगी हुई है, लखनऊ वाली रोड लगी हुई है। आप उस रोड से चले आइए, नवाबगंज आइए चौराहे से, फिर यहाँ से पूछने पर आपको जो है रोड पक्की मिलेगी, बता देंगे, आप इस गांव में आ सकते हैं।
आ, कब से बकरी पालन के व्यवसाय में हैं?
कम से कम तीस साल हो गए हमको।
तीस साल से।
हाँ।
तो बकरी पालन के अलावा और क्या करते हैं आप?
हम खेती भी करते हैं, भैंस पालन भी है हमारे पास।
अच्छा, कितनी भैंसियाँ हैं?
सात भैंस हैं इस समय।
तो सात भैंस का भी पालन करते हैं। और अभी बकरी आपके पास कितनी है?
इस समय तो हमारे पास आठ नौ ठो हैं।
आठ नौ ठो। तो तीस साल से कर रहे हैं भैया और मात्र आठ ही नौ को बकरी आपके पास है।
जी, हम जो माल तैयार हो जाता है हम उसको निकालते जाते हैं, हम ज़्यादा रखते नहीं, रखते नहीं हैं।
अच्छा, रखते नहीं हैं, जितना मेंटेन हो सके उतना ही संख्या आपके अपने पास रखते हैं ना?
हाँ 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 हाँ
ज़्यादा जो होता है या तैयार होता है उसको निकाल देते हैं।
हाँ, जो हमारे साल डेढ़ साल में जो माल हमारा तैयार हो जाता है मैं इसको निकाल देता हूँ अपने प्रॉफिट के हिसाब से।
तीस वर्षों से सर आप कर रहे हैं बकरी पालन, क्या लग रहा है ये बढ़िया व्यवसाय है या बहुत सारे भाई किसान बंधु जो देख रहे हैं आपको, उनको क्या सलाह देना चाहते हैं कि बकरी पालन वो कर सकें?
हाँ, मेहनत करेंगे, अगर हिसाब से देखभाल रखेंगे भाई तो आप जो है इस बिजनेस में सक्सेस रहेंगे। फिलहाल खेती से और भैंस वैंस से सबसे ज़्यादा प्रॉफिट इसमें है।
तो आपके अनुसार खेती बाड़ी या गाय भैंस से ज़्यादा प्रॉफिट बकरी पालन में है।
ये समझ लीजिए।
तीस वर्षों से आप कर रहे हैं, तो तीस वर्षों के दौरान चूँकि बिजनेस के दो रूप होते हैं, नुकसान भी होता है और लाभ भी होता है, होता है ना?
हाँ
तो आपको तीस वर्षों के दौरान क्या नुकसान हुआ, क्या लाभ हुआ?
भाई, इसमें तो एक परसेंट तो ज़्यादा हमको नुकसान होता है और फिलहाल दो परसेंट हमको लाभ हो जाता है।
यानी कि एक परसेंट नुकसान होता है और दो परसेंट लाभ मिल जाता है।
हाँ हाँ हाँ
तो नुकसान क्यों होता है, कुछ तो जानकारी होगा ही आपके पास।
हम जी, हमें नुकसान ऐसे हो जाता है, देखो हम डॉक्टर तो हैं नहीं, हम अपने तरीके से यानी इलाज करते हैं। जैसे डॉक्टर आ गए बुलवाने के बाद अरे किया वो भी किया, नहीं बचती हैं, मर जाती हैं, तो वही नुकसान हो जाता है।
क्योंकि सरकार के द्वारा बहुत सारी योजनाएं चलाई जाती है जहां पर लोग किसानों को प्रशिक्षण दिया जाता है बकरी पालन का, तो आपको नहीं लग रहा है कि अगर बकरी पालन का प्रशिक्षण अगर आप ले लेते हैं तो फिर जो नुकसान होता था या हो रहा था पहले से वो अब नहीं होगा?
जी, हमारे पास समय यानी समय नहीं मिल पाता है, इसीलिए मैं कहीं जा नहीं सकता।
लेकिन ज़रूरी तो है ना प्रशिक्षण। अगर जानकारी हो जाता तो फिर कैसे आपने बताया कि डॉक्टर आते हैं यहाँ पर, तो डॉक्टर आएंगे तो फ्री में तो नहीं आएंगे, वो तो पैसा लेंगे आपसे ना।
हाँ।
अगर वही जानकारी आपके पास हो जाता तो जो भी देख रेख हो या तो फिर जो थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट की ज़रूरत हो तो वो तो आप कर सकते थे।
हाँ, कर सकते हैं। जो है जो डॉक्टर से हमें देखभाल के करते थे, जैसे आप आए मैंने आपसे करवाया, यानी मैंने उसको जानकारी ले लेता हूँ तो अपने से इस्तेमाल करता हूँ।
तो अभी आपके पास जो बकरी है आ, कौन सी नस्ल की है?
इस समय हमारे पास तो जो है तोतापरी है और देसी भी है और जो है बड़े कान वाली जो है उसको बोलते हैं गंगा पारी टाइप है।
जमुनापारी।
हाँ, वो भी है।
जमुनापारी उसको कहते हैं। तो जो ब्रीडर है वो जमुनापारी का आपके पास है, और बीटल शायद क्रॉस बीट बीटल की बकरी आपके पास है दो तीन, और दो तीन आपके पास ब्लैक बंगाल जो उत्तरप्रदेश की नेटिव ब्रीड है वो है, और एक दो बरबरी नज़र आ रही है। तो दोस्तों जो बात इन्होंने बताया है गौर करने वाली बात है, क्योंकि देखिए बहुत सारे हमारे किसान बंधु हैं जो 20 साल 25 साल से भी बकरी पालन कर रहे हैं, लेकिन उनकी स्थिति उतनी भी नहीं सुधरी है जितना होना चाहिए था, जितना सुधरना चाहिए था। इसकी सबसे बड़ी वजह है वैज्ञानिक तरीके से वो बकरी पालन नहीं करते हैं। बहुत बहुत सारी चीज़ें हैं जो करनी चाहिए थी इनको, वो नहीं करते। जैसे कि डीवार्मिंग का नाम नहीं जानते हैं, वैक्सीनेशन सरकार के भरोसे रहते हैं। अगर डीवार्मिंग और वैक्सीनेशन सही समय पर अगर ये कर लेते हैं तो बकरी जो भी इनकी एक दो परसेंट एक परसेंट नुकसान, एक बकरी का नुकसान होता है, वो नुकसान इनको नहीं होगा। डीवार्मिंग करते हैं तो फिर बकरी का सेहत भी अच्छा होगा, जो बच्चे आएंगे, जो मेमने आएंगे, उसका भी सेहत अच्छा होगा, और सेहत जब अच्छा होगा तो अच्छी अच्छे कीमत में वो बिकेगा भी और इनको ज़्यादा लाभ मिलेगा। अच्छा, ये बताइए कि जो बकरी है डीवार्मिंग और टीकाकरण करते हैं या नहीं करते हैं?
जी, टीकाकरण अगर सरकारी तरफ से आ जाए तो मैं टीकाकरण करवा सकता हूँ जो है, और नहीं आता है तो क्या करूँ जो है।
तो मार्केट में भी सर अवेलेबल है, काफ़ी बहुत ज़्यादा कीमत उसकी होती नहीं है, मात्र सौ दो सौ तीन सौ के रेंज में आपका टीका आता है। कोई भी प्रैक्टिशनर हो या तो फिर जो वेटनरी के हों, वो आपका टीकाकरण बकरियों का कर सकते हैं, थोड़ा बहुत अपना फ़ी लेंगे। तो अगर इतना भी कर लेंगे ना तो आपकी सारी बकरी सुरक्षित रहेगी।
अरे जी, हमें जैसे टीकाकरण समय से अगर अवगत हो जाए या मिल जाए तो मैं क्या कहती हूँ अपने से लेकर लगा भी सकता हूँ और लगवा भी सकता हूँ।
अच्छा, तो आपके पास दो नस्ल की बकरी है, यानी कि एक छोटे आकार की है, एक बड़े आकार की है, दोनों में से बेहतर कौन आपको लग रहा है?
इस समय तो हमें तो दोनों ही बेहतर है।
जो अभी हमारे दर्शक देख रहे हैं ये बकरी, ये कौन सी नस्ल की है?
जमुना पारी बीटल क्रॉस है जी।
जमुनापारी बीटल क्रॉस की बकरी है। तो ये दोनों बकरी उसी नस्ल की है ना?
हाँ हाँ, उसी नस्ल के हैं, उसी के बच्चे भी हैं।
तो ये जो बकरियां हैं ये आप खरीदे हैं या फिर आपके घर का है?
नहीं, हम तो खरीद के लाए हैं।
कितना कीमत लगा था इसका?
इसका इक्कीस हज़ार की एक बकरी पड़ी थी।
एक बकरी इक्कीस हज़ार की।
हाँ, इक्कीस हज़ार की।
तो कितने दिन से आपके पास है ये?
ये साल भर हो गए हमारे यहाँ।
साल भर। बच्चा दी है कि नहीं?
बच्चा दो बार दे चुकी।
साल भर में दो बार बच्चा दे भी चुकी है।
बार दे चुकी। मार्च में लाए थे, मार्च लग रहा है, इसमें में दो बच्चे हो गए, दो बच्चे वो टहल रहे हैं, चार बच्चे हो गए हैं मेरे पास।
यानी कि चार बच्चे हो गए इसके ना। तो दूध देने की कैपेसिटी कैसी है?
दूध देने में तो थोड़ा कम है जो है, और बच्चे को पीने को हो जाता है दोनों को।
यानी कि बच्चे का पेट भर जाता है।
हाँ, जो है।
बच्चे का पेट भर जाता है ना।
हम्म।
तो आपके पास ये जो बर, ये ब्लैक बंगाल जो आपकी देसी ब्रीड है, ये भी यहाँ पर है जो हमारे दर्शक देख रहे हैं। तो ये इसका दूध कैसा है?
इसका भी दूध जो है ठीक होता है, देसी तो है ही है, थोड़ा बहुत कम भी दूध होता है, ज़्यादा भी हो जाता है जो है।
बच्चे का पेट भर जाता है।
अब बच्चे का पेट तो देने के बाद मालूम होता है, अन्यथा कई रोग भी आ जाते हैं, दूध सूख जाता है या थनैल हो जाता है। अगर सही से अनुकूलित बच्चा दे देती है, हो जाता है, तो दूध पीने का हो जाता है।
तो जो आप ब्रीडर रखे हैं काफ़ी कमाल का ब्रीडर है।
हाँ।
कितने दांत में है ये?
ये चार दांत का हो गया है इस समय।
तो इसको खरीदे हैं या घर का ही बच्चा आपका है?
ये हमने ख़रीदा है इसको।
कौन सी नस्ल है ये?
ये तो तोता पारी है।
ये तोतापारी है। तो कितने में खरीदे थे इसको?
इसको मैंने चार सौ रुपये खड़ा ख़रीदा था, ये चौंसठ सौ का पड़ा हुआ था।
ये चौंसठ सौ का ब्रीडर है आपका।
हाँ।
तो कितने दिन से आपके यहाँ है?
ये तो हमारे पास लमसम बारह तेरह महीने से हो गया है।
बारह तेरह। इसके बच्चे आए हैं कि नहीं?
हाँ, इसके बच्चे पैदा हुए हैं।
कौन से बच्चे, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को भी दिखाइए।
हाँ, बच्चे टहल रहे हैं इसमें।
ले लेकर लेकर आइए। तो भाई साहब ये जो बच्चे हमारे दर्शक देख रहे हैं, जो मेमना है, कितने दिन का है ये?
ये लमसम डेढ़ महीने का बच्चा है।
ये मात्र डेढ़ महीने का है।
हाँ, डेढ़ महीने का बच्चा है।
ये भी दूध पीता होगा ना?
चार पाँच महीने तो पिएगा दूध।
ये दोनों एक ही माँ के हैं ना?
हाँ, एक ही माँ के हैं दोनों बच्चे।
ये दोनों जो जो बच्चे हैं एक ही माँ के हैं।
हाँ,
तो इसकी जो मदर है कौन सी है?
मदर वही वाली बड़े कान वाली है, पी रहा है, उसी का है।
ये सामने वाली ना? अच्छा, तो ये दो बार आपके यहाँ बच्चे दे चुकी है।
हाँ, दो बार।
एक बार का जो बच्चे दो आए थे उसको बेच दिए आपने,
पहले वाले बच्चे ये हैं और वो है।
यानी कि ये जो बकरी है दो बार बच्चे आपके यहाँ दी है। तो पहली बार जो बच्चा दी थी उसके उसका ये है
हाँ हाँ, ये ये है और वो वाला है।
और दूसरा ये है ना, ये फीमेल है, ये फीमेल है, ये फीमेल है ना, बकरी है ना ये, और ये बकरा है।
हाँ, पहले बार वाले, पहले बार वाले हैं। हम्म, हाँ, बकरी है, ये बकरा है।
यानी कि पहली बार में ये है, दूसरी बार जो दी है उसके बाद ये है, एक और बच्चा वो है।
दूसरी बार का ये है और वो वाला है। हम्म,
तो भाई साहब, ये जो बच्चे हैं, ये जो मेमने हमारे दर्शक देख रहे हैं, तो इसका वजन कितना होगा?
पंद्रह पंद्रह किलो तक होगा।
पंद्रह किलो का। अगर दो महीने के बाद इसको अगर आप बेचेंगे तो क्या कीमत मिलेगी आपको?
इस समय तो इसकी कीमत जो है आठ हज़ार की कीमत है एक बच्चे की।
एक बच्चे की,
मंडी में जाएंगे तो आठ हज़ार एक बच्चे की कीमत है।
यानी कि आठ दूनी सोलह हज़ार का फ़िलहाल ये है, इसकी कीमत फ़िलहाल ये सोलह हज़ार है।
हाँ हाँ, फिलहाल
छः महीने के बाद अगर इसको बेचेंगे तो कितना कीमत मिलेगा आपको?
तो फिर छः महीने बाद तो बेचा नहीं है, छः महीने सात साल भर के बाद बेचता हूँ।
तो
पंद्रह हज़ार बीस हज़ार जैसे स्थिति रहती है उसे बिक जाते हैं।
तो पटेल जी, इतनी सारी बकरी आपके पास है तो इनको भोजन में क्या देते हैं?
जी, हमारे यहाँ भोजन में तो इनको गेहूँ, धान जो है और भूसा, चोकर और भूसा नहीं, धान का भूसा नहीं दिया जाता है, गेहूं का भूसा दिया जाता है।
गेहूं, धान का भूसा।
जैसे ठंडी के सीज़न में धान चबवा दिया जाता है ज़्यादा, गेहूं मिक्सचर से चबवाया जाता है और जो है चोकर और जो है भूसा सान के दिया जाता है। हरी पत्तियां और नीम की, यानी हर चीज़ की पत्तियां तोड़ के खिलाया जाता है घास वूस।
हरा चारा के रूप में क्या देते हैं?
हरा चारा तो जो है हमारे यहाँ जो पैदा होता है चारा सब खाते हैं।
अभी तो फ़िलहाल खेत खाली नहीं है, तो इस मौसम में कौन सा हरा चारा इन लोगों को दे रहे हैं?
इस समय तो जो है जैसे ढीलते हैं तो पत्ता उत्ता काट देते हैं, नीम उम का खा लेते हैं और थोड़ा बहुत जो है घास आ जाती है खेत से, जैसे सरसों है, दूब है, बथुआ है, यानी हर चीज़ की फसल जो है, घास है, जैसे बलुरी है, यानी सब खाते हैं।
सब खाते हैं।
हाँ, मिल जाता।
तो अनाज अगर की बात करें तो कितना अनाज प्रति बकरी देते हैं आप?
इस समय की स्थिति देखकर जैसे अनाज ज़्यादा रहता है तो थोड़ा बहुत एक किलो डेढ़ किलो परफेक्ट हिसाब से दे देते हैं, जैसे छोटा बड़ा रहता है उसी हिसाब से खिलाते हैं इनको।
तो दोस्तों, हमारे साथ ओमकार तिवारी जी भी आए हुए हैं प्रयागराज में, तो कुछ बाबा से भी बात करते हैं इस बकरी फार्म के विषय में। बाबा, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
आपका भी नीरज जी प्रयागराज के धरती पे बहुत बहुत स्वागत है।
साहब तीस वर्ष से बकरी पालन कर रहे हैं और आठ नौ बकरी से ज़्यादा इनके पास रहता नहीं है। हम हमने पूछा कि भाई तीस वर्ष से कर रहे हैं लेकिन संख्या जस के तस है, तो ये इनका कहना है कि भाई जो बच्चे आते हैं, जो मेमने हमारे यहाँ आते हैं, तो उसको तैयार करके हम बेच देते हैं, इसीलिए ज़्यादा संख्या नहीं, जितना हम मेंटेन कर सके उतना ही संख्या हम रखते हैं। और सबसे अच्छी बात लगी कि हर जगह हम भी जाते हैं गाँव में, जो ग्रामीण स्तर पर जो बकरी पालन करते हैं, लेकिन उनके यहाँ ब्रीडर नज़र नहीं आता है, लेकिन इनके पास टॉप क्वालिटी का एक ब्रीडर भी नज़र आ रहा है, यानी कि गुड साइन है, कम से कम कुछ तो ये अच्छा कर रहे हैं। क्या कहते हैं इनके विषय में आप?
देखिए सर, इनका ब्रीडर रखना दो पर्पज है। एक तो अपनी बकरियां क्रॉस होगी ही, दूसरा इससे इनकम का भी साधन शायद आप करते हैं।
हाँ जी, करते हैं।
तो ये मल्टीपर्पज़ है। अगर हर किसान अपने गांव में अगर एक दो ब्रीडर रख लेता है, ये तोतापरी रखे हैं, कोई एक और छोटा नस्ल में बरबरी का रख ले, तो अगर ग्रामीण माहौल है, अगर मीटिंग कराने का दो सौ सौ रुपया भी चार्ज लेते हैं, सीजन जब आता है तो एक किसान के यहाँ कम से कम पचासों बकरियाँ तो आ जाएगी एक सीजन में।
एक सीजन में।
तो पचास बकरी अगर सौ रुपया भी चार्ज है, दो सौ रुपया भी चार्ज है, तो मिनिमम जो रुपया आया वो इनसे इनका मेंटेन चार्ज हो सकता है, खर्चा निकल सकता है, इनका जेब खर्च हो सकता है, चाहे वो इसका जहाँ इस्तेमाल करे।
बिल्कुल।
तो बकरी पालन तो वो गरीबों की गाय कहा गया है, गरीबों के लिए एटीएम कहा गया है। इसको आप चाहे जिस रूप में इस्तेमाल करें। और इनके पास संख्या न बढ़ने का कारण यही है, जब बच्चे आए दस के जी पंद्रह के जी में तीन महीने चार महीने में हो जाते हैं, ग्राहक आया सेल कर दिए, उससे अपना घर का काम चला लिए।
तीन चार महीने क्या बाबा, अभी तो देखिए डेढ़ महीने का बच्चा पंद्रह किलो का है।
हाँ, तो ग्रोथ है ना, जैसे कि ब्रीडर अच्छा है, माँ भी अच्छी है।
माँ भी अच्छी है,
तो जैसे कई आदमी कहते हैं, जैसे मैं कहता हूँ फार्म बनाते हैं पाँच लाख का, आप बकरी लेते हैं पाँच हज़ार में, तो उनका बच्चा थोड़ी पंद्रह के जी का हो जाएगा डेढ़ महीने में, नहीं होगा।
दोनों।
खर्च यहाँ करना है, वहाँ नहीं करना है। यही समझ का फेर है।
और खर्च तो बिल्कुल ही न के बराबर इनका है, जो कि घर का जैसे, हाँ घर का भूसा है, अनाज भी घर का है, एक दो घंटा चराई पर छोड़ देते हैं और जब खेत खाली रहता है तो संपूर्ण चराई पर ही यहाँ की बकरी रहती है।
ग्रामीण परिवेश है ना,
और रहने का भी व्यवस्था जो हमारे भाई भी कैमरे की नज़र में देख रहे हैं, जैसे तैसे अपना है, जिस हिसाब से ग्रामीण परिवेश में रखा जाता है उसी हिसाब से यहाँ पर रख रहे हैं। बहुत ज़्यादा इन्होंने खर्च इसमें नहीं किया, जो पारंपरिक तरीके से पारंपरिक तरीके से जो बकरी पालन या तो फिर गाय का लोग पालन करते हैं या भैंस का जो पालन करते हैं उसी हिसाब से ये भी यहाँ पर कर रहे हैं। थोड़ी सी कमियाँ हैं, इसी वजह से थोड़ा सा इनकम इनको कम हो रहा है। अगर सही तरीके से वैज्ञानिक तरीके से अगर कर पाते तो फिर इनकम कम से कम दो गुना इनकी हो सकता है।
कुछ नहीं, बस इनको दो चीज़ की ज़रूरत है। एक ज़रूरत है डिवार्मिंग, कीड़े की दवा की, जानकारी के अभाव में ये नहीं कर पाते हैं। और दूसरा जो वैक्सीनेशन होता है, ग्रामीण परिवेश में दो वैक्सीनेशन ज़रूरी है, तीन vaccination, E T T T, P P R, F M D, ये तीन वैक्सीन और डिवार्मिंग, चार, ये चार उपाय कर देंगे तो इनकी बकरी फार्म में जो बच्चे आज डेढ़ महीना में चौदह पंद्रह के जी है, हो सकता है डेढ़ से दो महीना में बीस के जी भी चला जाए।
बिल्कुल, हालांकि बकरी इनकी काफ़ी बढ़िया है, चमक भी है, काफ़ी बढ़िया है, बॉडी वेट वगैरह ठीक ठाक है, क्योंकि खाना खिलाते होंगे बढ़िया से, क्योंकि हरा चारा मिलता ही होगा, बढ़िया भूसा भी मिलता होगा, अनाज वगैरह मिलता ही होगा।
पैमाना है, प्रत्यक्ष पैमाना है। हरा चारा फेंका हुआ है तो समझिए कि हरा चारा पे निर्भर है, कोई दिक्कत नहीं है। ग्रामीण परिवेश है, इनको कुछ नहीं चाहिए, बस थोड़ा सा गाइडलाइन की ज़रूरत है।
बस आधुनिक तरीके से अगर बकरी पालन करते हैं, वैज्ञानिक तरीके से अगर बकरी पालन ये करेंगे तो निश्चित जो अभी कमा रहे हैं उसी से लगभग डबल ये कमा सकते हैं।
डबल के आसपास में ही आ जाएंगे।
तो और कोई बात जो बताना चाहें आप इनको?
इनको बताया मैंने, जैसे कि अभी बताया इनको डिवार्मिंग और कीड़े की दवा और बाकी सारा सिस्टम ठीक है। हरा चारा दे रहे हैं, घर का अनाज है वो भी दे रहे हैं। इनको जो एक्सरसाइज के लिए घुमाने ले जाना होता है वो भी कर रहे हैं। सारा सिस्टम में ये है, सिर्फ थोड़ी सी गाइडलाइन की ज़रूरत थी जो कि इनको हमने बताया है। और अगले बार जब हम लोग आए तो काफ़ी हम लोग को बेनिफिट ये बताएंगे कि हमको मिला या नहीं मिला।
बाबा बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत अच्छी जानकारी आपने हमारे किसान बंधुओं को दिया।
ठीक है सर, धन्यवाद आपको यहाँ तक खींच के लाने के लिए।
तो दोस्तों आपने सुना सर की भी बातों को और ओमकार तिवारी जी की भी बातों को, तो बहुत कुछ सीखने को मिला होगा आज की वीडियो से। तो आज की जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे तो बने रहिएगा Grow My India channel के साथ। तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।